तो बच्छों हम साइकेंड कुश्चन करने वाले इसका तो देखिए यह बोले ड्रॉइग ग्राफ कि मुझे कुश्चन दीए अब ध्यान से देखिए मैं इससे पहले मैं इससे कॉडिनेट एक्स और वाई की कॉडिनेट तीन कॉडिनेट निकाल लेता हूं एक्स वाई के त पहल्ता होँ अब आप एक्स से यहां लिकलेता हूं और अब थाल से देखो अगर मैं एक्स एक्स की वैली अगर मैं जीरो रखता हूं यहां पर देखो एक्स अगर मैंने जीरो रख दिया तो यह टु बी पूरा जीरो जाएगा और यह आजागा 12 बाइ 3 और wheat ऍवrophe ठीक है अगर मैं यहां पर देखें अब मैं ऐसा क्या रखूं तो ऐसे नंबर ऐसे तो आप कुछ भी रख सेकते हो आप कोई प्रॉब्लम नहीं पर ऐसे नंबर रखा करो जो इससे पूरा कड़ जाए ठीक है तो देखो यहां पर मैं अगर मैं रख लेता हूँ पर है थो एक्स थ्री ठूलाटि में एक्स की जगामने अगर कि रखता हूं कितना हूं तो यह किन वाला देखो अगर मैं एक्स पर थ्री रखता हूं तो यह हो जाएगा देखो यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं 12 minus 3 to just 6 upon 3 तो यह हो जाएगा 6 upon 3 और यह cut के हो जाएगा 2 तो देख रहा हो तो यह अगर मैं यहाँ पर 3 रखता हूँ तो यह y की value आने वाली है 2 ठीक है और अगर मैं इसको minus 3 रखता हूँ ठीक है कितना minus 3 रखता हूँ x की value अगर मैं minus 3 रखता हूँ तो देखो यह हो जाएगा 12 minus 2 into minus 3 यह हो जाएगा 12 plus 6 upon plus 12 plus 6 upon 3 तो यह हो जाएगा देखो कितना 18 upon 3 और यह हो जाएगा 18 है ना तो यह हो जाएगा तो वाई आ जागा मेरा सिक्स हो देखो देखो तीन आ गए एकस वाई के कॉडिनेत्स तो मतलब पहला वाला है 0,4 दूसरा वाला है 3,2 और तीसरा वाला माइनस 3,6 और मैं यह कोश्चन में करने वाला हूं मैंने पॉइंट कर लिये थे हैं आपर xy कि कॉडिनेट तो देखो और इस पर एक और चीज बोले कि यहां पर मतलब यह है मेरा देखो यह वाला जो पॉइंट है उसको बोलूँगा मैं 0,4 तो देखो मेरा पहला पॉइंट मेरा अलाट हो चुका है तो दूसरा पॉइंट है मेरा 3,2 तो देखो 3 यहां पर है और 2 यहां पर है तो देखो मैं इसको कर लेता हूँ 3,2 तो यह मेरा दूसरा point हो गया 3,2 है अब last point है minus 3,6 तो देखो minus 3 है और 6 यहाँ पे है देखो 6 तो इससे पारी हो गया है तो देखो कोई problem नहीं मैं कर लेता हूँ फिर भी तो यह है यहाँ से मैं सीध्य उपर जाओंगा यह 6 है तो let's suppose मैं इस point को यहाँ पे ले लेता हूँ 6 तो यह हो जाएगा minus 3,6 और अब ध्यान से देखिए यह पूरा एक straight line मेरी क्याल से बन रहा है पूरा देखो और यह straight line बन रहा है देखो बिलकुल यह बन रहा है स्ट्रेट लाइन तो मैं इसको plot करवा दूंगा देखो 6 थोड़ा और उपर बनना चाहिए था पर यह मैंने जान देखो यह इस पर graph paper में बचा नहीं है तो यह इधर कई बनेगा ठीक है तो यह जगत minus 3,6 यह minus 0,4 और 3,2 तो देखो यह plot मैंने कर दिया है यह काफी easily हो स्ट्रेट करते हैं